कई सालों पहले एक छोटे से शहर में एक खिलोने वाला रहता था, जिसका नाम जिपैटो था, वो लकडी के खिलोने बना के बेजता था, उसे जिन्दगी में एक ही दुख था, कि उसका कोई बच्चा नहीं था एक दिल, जंगल में उसे एक पेड का तना मिला, जो खिलोना बनाने के लिए सही था बिल्कुल सही है ये लकडी, मैं इससे एक प्यारा सा पुतला बनाऊँगा जिपैटो, वो लकडी लेके अपनी वर्कशॉप की ओर चल पड़ा अपनी टेबल पे उसे रख के उससे पुतला बनाना शुरू किया अचानक से कुछ अजीब सा हुआ एक आवाज आए, उस लकडे से पहले तो जिपैटो चौक गया पर फिर उसे लगा कि उसने गलत सुना और उसने पुतला बनाना चालू रखा और फिर वही अवाज वापस आई लगता है मैं बुढधा हो गया हूँ अब मेरे कान भी बजने लगे हैं जिपैटो ने अपना काम चालू रखा सबसे पहले पुतले का चेहरा बना फिर उसके हाथ और पैर जिपैटो का पुतला पूरा बन गया उसे कुरसी पर रखके उसने सफाई शुरू की तब ही उसे एक आवाज आई जिपैटो ने यहाँ वहाँ देखा पर उसे पुतले के अलावा और कुछ नहीं दिखा तो उसने अपना काम चालू रखा थोड़ी देर में वो पुतला कुरसी से नीचे कूदा और नाचने लगा ये देखके जिपैटो का सर चकरा गया अरे बापरे इस पुतले में तो जान है ये कोई बच्चा तो नहीं था पर बच्चों की तरह ही हसता बोलता और नाच रहा था जिपैटो ने उसे उठाया अपसे तुम्हारा नाम पिनाकियो है मेरे बच्चे जिपैटो और पिनाकियो खुशी से रहने लगे पिनाकियो के स्कूल जाने का समय हो गया था पर जिपैटो के पास उसके स्टेशनरी के लिए पैसे नहीं थे इसलिए जिपैटो ने अपना कोट पेच के उसके पैसे पिनाकियो को दिये पिनाकियो उन पैसों के साथ स्कूल की ओर चल पड़ा रास्ते में सारे लोगों और दुकानों को निहारते हुए अचानक उसे सामने एक जगा खलबली से दिखी क्या हो रहा है जानने के लिए वो भीड के बीच में गया और असानी से उस पार पहुँच गया छोटा सा उस पार था एक रंग विरंगा टेंट सर्कस टेंट वहाँ पे एक जोकर टिकेट लेने के लिए लोगों को बुला रहा था पिनौकियो को देखना था कि अंदर है क्या पर उस जोकर ने उसे रोक लिया और कहा अंदर जाने के लिए पैसे लगते हैं पिनौकियो को उन पैसों का खयाल आया जो जिपैटो ने उसे स्कूल के लिए दिये थे पैसे है मेरे पास उसने वो पैसे निकाले और जोकर को दे दिये टेंट के अंदर बड़ा मज़ा आ रहा था उसने वहां कुछ पुतले देखे जो स्टेज पे नाच रहे थे ये दोनों भी लकड़ी के बने है पिनौकियो भी स्टेज पे चढ़ कर उनके साथ नाचने लगा पर ये वहां खड़े दर्शकों को नहीं पसंद आया सरकस का मालिक जो उपर से इन पुतलों को दोरी से नचा रहा था बड़ा खुश हुआ एक जिन्दा पुतला देखके अरे वहां क्या बात है बिना टोरी का ये पुतला ये तो मुझे अमीर बना देगा माला माल बना देगा शोग के खत्म होते ही उसने पिनौकियो को पकड़ा और उसे बंदी बना लिया पिनौक्यो को बड़ा दुख हुआ कि उसने जिपैटो की बात नहीं सुनी और स्कूल नहीं गया तो वो रोने लगा पिनौक्यो को इस तरह अफसोस करते हुए देख एक फेरी वहां आई तुम्हें अपने पापा की बात माननी चाहिए थी पर तुम्हें अपनी गलती का एहसास तो है इसलिए मैं तुम्हें यहां से निकालूँगी पर वही गलती फिर मत करना पिनौक्यो बहुत खुश था पर अब कोई पैसे नहीं है मेरे पास मैं स्कूल कैसे जाओंगा फेरी ने जादू किया और पिनौक्यो के हाथ में पैसे आ गए इस पैसे का गलत इस्तमाल मत करना अब सीधे स्कूल जाओं फेरी ने उसे सरकस से छोड़ा लिया खुशी से घूमते गाते पिनौक्यो स्कूल के ओर चल पड़ा फिर से उसे इतनी खुशी में देख चालाक लोमडी और उसका दोस्त बावली बिल्ली उसके रास्ते में आ गए और उससे पैसे ठगने का प्लान बनाया अरे भाई इतने जूमते जूमते कहा जा रहे हो मैं अपने लिए स्टेशनरी खरीदने जा रहा हूँ अरे इतने से पैसे में स्टेशनरी कौन देगा मेरे भाई मैं तुम्हें इससे भी जादा पैसे दे सकता हूँ मुझे क्या करना होगा हमें ये पैसे दे दो हमें से जादो ए खेत में बो देंगे फिर तुमारे पास भी एक अपना धानवरक्ष होगा जब चाहो जाके उसमें से पैसे तोल लिया करना भोले भाले पिनौकियों ने लोम्री की बात मानके उससे पैसे दे दिये पैसे लेके लोम्री और बिल्ली उड़न्चू हो गए पिनौकियों को चिंतित देखके फेरी फिर से आई तुम अभी तक स्कूल नहीं पहुँचे? मैंने जो पैसे दिये थे स्टेशनरी के लिए वो कहा है? फेरी को मालूम था कि उसने पैसे लोम्री को दे दिये है उसने पिनौकियों से कहा मुझसे जूट मत बोलना वरना पनिश करूँगी मैं फिर भी पिनौकियों ने जूट बोला मैंने स्टेशनरी खरीद लिया पर स्कूल में रख दिया है इतना बोलते ही उसकी नाक लंबी होने लगी क्या तुम सच कह रहे हो? जैसे जैसे वो जूट बोलता गया उसकी नाक और लंबी होती गई इतना लंबा कि अब सरहिलाना मुश्किल हो गया था अरे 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 ये क्या हो रहा है? फिर उसने फेरी को सच सच सब बता दिया कि क्या हुआ था पिनौकियों ने सच्चाई का रास्ता चुना इसलिए फेरी ने उसकी नाक ठीक कर दी मैंने तुमें माफ किया क्योंकि तुमने सच कहा जादू से उसने वो पैसे पिनौकियों को दे दिये जो लंब्री ने उससे लिये थे और उसे समझाया कि पैसे बरबाद ना करे फिर से पैसो को हाथ में लिए पिनौक्यों जूमते गाते फिर से आगे बढ़ने लगा और अब एक नई मुसीबत सामने आई सरकस का मालिक जिसने उसे बंदी बनाया था वही खड़ा था सरकस वाला पिनौक्यों से बहुत नारास था क्योंकि वो वहां से भाग गया था वो उसे पनिश करना चाहता था उसने पिनौक्यों को उठा के समंदर में फेग दिया पिनौक्यों समंदर में गिरात तो सही पर डूबा नहीं वो उपर ही रहा क्योंकि वो लकडी का बना हुआ था उसको उपर रहने में बड़ा मज़ा आ रहा था और उसने हाथ पांव चला के तैरना शुरू कर दिया और वो धीरे-धीरे किनारे की तरब जाने लगा अरे ये क्या हुआ? कहा हूँ मैं? पिनाकियो ने अचानक खुद को एक अंधेरी सी जगा में पाया इधर उधर कुछ भी नजर नहीं आ रहा था असल में पिनाकियो को एक बड़ी सी मचली ने निगल लिया था और अब वो उसके पेट के अंदर था दूसरी तरफ जिपेटो पिनाकियो को लेकर चिंतित था और उसे ढूणने बाहर निकला पिनाकियो! पिनाकियो! आखिर में वो उस जगा पहुँचा जहां से पिनाकियो को समंदर में गिराया गया था वहां मचवारों से पूछा एक मचवारे को पता था उस लड़के के बारे में उसने बोला कि वो समंदर में गिर गया था जिपेटो ने उसे मदद मांगी उन्हें मालूम था कि जिपेटो एक अच्छा इंसान है वो तैयार हो गए उसकी मदद करने के लिए जिपेटो को उसने एक छोटी सी नाव दी पिनौकियों को बचाने के लिए जिपेटो नाव लेके समंदर में जाता रहा थोड़ी देर में एक भयानक तूफान आने लगा इस छोटी सी नाव से बड़े बड़े लहरों का सामना नहीं किया गया और वो डूब गई आता था वो समंदर की गहराईयों में जाने लगा उसी समय जिस बड़ी मचली ने पिनौकियों को निगला था उसी ने जिपेटो को भी निगल लिया जिपेटो उसके गले से उतर के सीधा पेट में गया और उसे एक बच्चे के रोने की आवाज आई उसे ये आवाज एका एक पहचान में आ गई पिनौकियों मेरे बच्चे तुम मिल गए आखिर कितना परेशान था मैं अपने पापा की आवाज सुनके पिनौकियों रोते हुए उनसे गले मिला सौरी पापा मैंने आपकी बात नहीं सुनी मुझे माफ कर दो अपसे मैं हमेशा आपकी बात मानूंगा ये देखके कि इस बार पिनौकियों सच में बुरा महसूस कर रहा था फेरी ने उन दोनों को मचली के पेट से निकाल कर सही सलामत किनारे पे पहुँचा दिया उस दिन से पिनौकियों सयाना हो गया और हमेशा अपने पापा की सुनता हर रोज वो स्कूल जाता और स्कूल के बाद पापा की मदद करता फेरी ने देखा कि पिनौकियों ने खुद को इतना अच्छा बच्चा बनाया और उसे इनाम देने की सोची उसने एक रात जब पिनौक्यो सो रहा था, वो उसके पास आई और उस पे जादू किया सुभा होते ही पिनौक्यो स्कूल के लिए तैयार होने लगा उठते समय उसे महसूस हुआ कि कुछ अलग है उसने अपने हाथ देखे, फिर बाकी शरीर देखा वो चौक गया, वो अब लकडी का ना रहा, वो सभी इंसानों की तरह था वैसी ही चमडी थी, वो कूद के अपने पापा की पास गया पापा, पापा, मुझे देखो अपने बेटे को पूरी तरह इंसान हुए देख, जिपैटो बहुत खुश हुआ पिनाचियो, अब तुम मेरे असली बेटे हो पापा बेटे दोनों गले मिले, आखों में आसों लिये खुशी के पिनाचियों ने फिर कभी जूट नहीं कहा, और उसकी नाख जैसी की तैसी रही एक समय की बात है, एक पती और पत्नी का जोड़ा था, उनका कोई बच्चा नहीं था, पर उन्हें एक बेटी की बहुत इच्छा थी कुछ दिनों बाद, उनको बच्चा होने वाला था एक दिन उन्हें खिड़की के बाहर एक लेटीूस गार्डन दिखा, तब से उन्हें वहां से लेटीूस खाने की इच्छा हुई पता नहीं कब मैं वो लेटीूस खा पाऊंगे उनकी भूग कम होने लगी और तब्यत भी खराब होने लगी एक दिन उनके पती को बड़ी चिंता हुई और उन्होंने वादा किया कि वो उनके लिए मुठी भर लेटीूस लेके आएंगे तुम चिंता मत करो, मैं तुमारे लिए लेटीूस लाँगा लेकिन तुम्हें पता है ना, वो बहुत खाला नाख है वो घर था एक डायन का और उसके चारो ओर उची उची दिवारे थी जिस पर कोई चड़ने की सोच भी नहीं सकता था वो पूरा जोर लगाके उस दिवार पे चड़े गार्डन में गए और उल्होंने मुठी भर लेटीूस निकाला उनकी पत्नी ने बड़े शौक से लेटीूस खाया और बहतर मैसूस करने लगी पर मुठी भर लेटीूस से उनका जी नहीं भरा अगले दिन उनकी पती फिर से उस गार्डन में गए पर इस बार वो डायन वहीं खड़ी थी इतनी हे माद के मेरे गार्डन में आके मेरा लेटीूस चुडाते हो तो जो मुझ से पूछ तो सकते थे ना मेरी बीबी पेट से है और उसे आपके लेटीूस बहुर पसंद है माफ कर दू तुम्हे तो सजा मिलेगी अगर मेरी पतनी ने लेटीूस नहीं खाया तो बीमार हो जाएगी और बच्चे को परिशानी होगी प्लीज तो क्यों ना एक सौधा करे तुम्हे जितना चाहो यहां से लेटीूस ले जाओ पर एक शर्त पर तुमारे बच्चे का जनम होते ही मुझे दे दोगे डर के मारे उन्होंने हां कह दिया कुछ दिनों के बाद बच्ची हुई और डायन आके उसे ले गई उसने उसका नाम रखा रैपुन्जिल क्योंकि जो लेटीूस उसकी मौम खाती थी उसका नाम भी वही था उस डायन ने रैपुन्जिल का बहुत खयाल रखा सोला साल के होते होते वो बड़ी सुन्दर हो चुकी थी उसका घर जंगल के बीच में एक बहुत उची इमारत में था और इस इमारत में सीडिया नहीं थी सिर्फ उपर एक खिड़की थी डायन ने कभी भी इस सुन्दरी के बाल नहीं काटे थे उससे मिलने आती तो नीचे से अवाज देती रापंजल रापंजल अपने सोने जैसे बाल तो नीचे करो तुम्हारी मम्मी हूँ अपनी खिड़की से रापंजल अपने सोने जैसे बाल नीचे करती और उसी के सहारे ये डायन उस पे चड़ जाती ये सालों तक चलता रहा एक दिन उस जंगल ने एक प्रिंस आया शिकार करने और उसने एक सुरीली आवास को सुना गाना गाते हुए उसने सोचा और आवास की ओर बढ़ता गया रैपिंजल की इमारत के पास आके उसने बाया देखा फिर दाया पर कोई सीड़ी वीड़ी नजर ही नहीं आई वो आवाज प्रिंस को हर रोज वहां खीच लाती थी पर उपर चर्णा ही नहीं हो पाया एक रात इमारत की तरफ जाते हुए उससे नीचे डायन दिखी रापॉंजल रापॉंजल अपने सोने जैसे बाल को नीचे करो तुम्हारी मम्मी हूँ अपनी खिड़की से रापॉंजल ने अपने सोने जैसे बाल नीचे करती और उसी के सहारे ये डायन उस पे चर्ण जाती अगले दिन सूरज ढलते ही प्रिंस वहां गया और आवाज बदल के चिलाया अपनी मा के अलावा पहले बार किसी इंसान को देखा रापॉंजल थोड़ा डर गई तो ममी नहीं हो क्यों आये हो यहां डरने की कोई बात नहीं है तुमारा गाना सुनके तुमारी आवाज से प्यार हो गया आवाज किसकी है बस यही देखना था रापॉंजल को प्रिंस की बात अच्छी लगी और अब डर नहीं रही थी वो कुछ समय तो सब कुछ सही चल रहा था और डायन को कुछ भी भनत नहीं लगी एक दिन प्रिंस ने रापॉंजल से शादी की बात की रापॉंजल ने खुशी-खुशी हाँ बोला पर रापॉंजल को नीचे जाने का कोई तरीका नहीं सूज रहा था अचानक एक आईडिया आया हर बार प्रिंस एक कपड़े का टुकड़ा लेके आता था रापॉंजल उनको जोड़ के एक रसी बना रही थी पर एक दिन रापॉंजल से एक गलती हो गई और उसके मूँ से एक बात निकल गई ममी आपसे ज़्यादा तेज तो प्रिंस चाड़ता है प्रिंस? डायन को समझ में आ गया कि कुछ गड़बड है और वो चिल्लाने लगी तुमने मुझे धोका दिया है मैं तुम्हें बहार की दुनिया से बचाना चाहती थी डायन ने गुसे के मारे रैपॉंजल के सुन्दर सोने जैसे बाल काट दिये और उसे एक दूर दरास के र्यगिस्तान में भेज दिया उस रात डायन घर पे प्रिंस के आने का इंतजार कर रही थी थोड़ी देर में प्रिंस की आवाज आई डायन ने रैपॉंजल के बाल नीचे कर दिये उपर कौन है ना जानते हुए प्रिंस चहनने लगा वहाँ पे रैपॉंजल नहीं बलकि डायन दिखी वो समझ गया कि कुछ बुरा हुआ है डायन उसकी तरफ आ रही थी कि प्रिंस घबरा के गिर गया नीचे कुछ पौधे थे नीचे कुछ पौधे थे तो प्रिंस बच गया पर आखों में काटे लगने की वज़ा से वो देख नहीं पा रहा था बिना देखे प्रिंस जंगल में घूमता रहा रैपंजिल को ढूनते हुए रास्ते में फल भी मिले तोड़के खा लिया चलते चलते इतनी दूर आ गया कि रेगिस्तान पहुँच गया और अचानक कुछ हुआ एक सुरीली आवास सुनाई दी वो आवास वो पहचानता था वो उस आवास की तरफ जाने लगा चिलाते हुए रैपंजिल ने प्रिंस की आवास पहचान ली वो उसकी तरफ दोडने लगी तोम यहाँ दोनों कितने खुश हुए मिलते ही दोनों गले लगे और वो रोने लगी रैपंजिल की आशू प्रिंस की आखो पर गिरे और अचानक एक चमतकार हुआ और प्रिंस आखे खोल के देखने लगा ये देखके रैपंजिल बहुत खुश हुई दोनों एक साथ प्रिंस के किंडम गए जहां लोगों ने उनका स्वागत किया और दोनों हमेशा खुश रहे एक समय की बात है एक हुपसूरत सी प्रिंसेस एक पड़े से महल में रहती थी एक दिन उसके पापा महराज जी ने उन्हें पर्थडे गिफ्ट में एक गोल्डन बॉल दिया प्रिंसेस को ये गोल्डन बॉल बहुत पसंद था और वो अपना सारा वक्त उसके साथ खेलने लगी एक दिन वो खेलते खेलते बाहर चली गई प्रिंसेस बॉल से खेलती खेलती एक पॉंड के पास पहच गई वो खड़ी-खड़ी खेल रही थी कि वो बॉल को पकड़ नहीं पाई और बॉल दूर जाने लगा मेरा बॉल प्रिंसेस बॉल के पीछे भागने लगी पर बॉल और भी तेज जाने लगा आगे जाके वो बॉल पॉंड में गिर गया और गहरे पानी में डूप गया ओ नो प्रिंसेस पॉंड के पास बैठके रोने लगी ओ, मेरा प्यारा गोल्डन बॉल, अब मैं कैसे उसे वापस लाओं। अचानक, प्रिंसेस ने एक आवाज सुनी। मेरी सुन्दर प्रिंसेस, आप क्यों रो रही हो। प्रिंसेस ने आसपास देखा, पर समझ नहीं पाई कि आवाज कहां से आ रही है। जब ध्यान से देखा, तो देखा कि ये मेंडक की आवाज है, जो पास बैठ के प्रिंसेस को देख रहा था। मेंडक, प्रिंसेस की तरफ कूदा और फिर से पूछा। क्या हुआ मेरी सुन्दर प्रिंसेस, आप क्यों रो रही हो। प्रिंसेस हैरान हो गई जब उसने बोलते हुए मेंडक को देखा। एक बोलता हुआ मेंडक, ये कैसे हो सकता है। अरे प्रिंसेस, सामने बठा हूँ आपके, अब बताये क्यों रो रही हो। खुद को शान करके, प्रिंसेस अपनी कहानी बताने लगी। कोल्डन बॉल, जो मेरे पापा ने मुझे दिया, वो पॉन्ड में गिर गया है और डूब गया। अब में क्या करूँ। मेंडक, प्रिंसेस के पैरों की नज़दीक आया और एक तरीका बताया। सुनर प्रिंसेस, मैं आपका बॉल ले आउँगा, पर उसके बदले में आपको मेरे लिए कुछ करना होगा। प्रिंसेस समझी नहीं, पर क्या करना होगा। अगर आप मेरी तोस्त बन जाएं, तो मैं आपकी साथ महल में रहना चाहूँगा। प्रिंसेस ने इसके बारे में सोचा और उसकी बात मान ली और मेंडक ने पानी में खूदी लगाई और अंदर गया थोड़ी देर बाद मेंडक गोल्डन बॉल के साथ बाहर आया और बॉल को प्रिंसेस की तरफ फेका बॉल मिलते ही, प्रिंसेस खुशी-खुशी वापस महल में जाने लगी प्रिंसेस को उसके बिना जाता देख, मेंडक ने जोड से आवाज लगाई मेरी सुन्दर प्रिंसेस, आप मुझे भूल गाई आप ने वादा किया था मुझे महल ले जाने का प्रैंसेस दूर से चिल्लाई अस्ते हुए तुम्हारी चैसा गंदा दिखने वाला मेंड़क मेरी जैसी सुन्दर प्रैंसेस के साथ रहने की सोच भी कैसे सकता है प्रैंसेस मेंड़क को वहीं छोड़ के महल में चली गई रात को महराजा, रानी और प्रिंसेस डिनर टेबल पे बैठे जब वो खाना खाना शुरू ही कर रहे थे ठीक उसी समय उन्होंने दर्वाजे पे दस्तक सुनी मेड ने उन्हें बताया कि मेड़क आया है और कहा कि प्रिंसेस ने उसे इन्वाइट किया है और वो अंदर आना चाहता है महराजा जी हैरान हुए और अपनी बेटी से पूछा आप बताएंगी ये क्या हो रहा है बेटी वो पापा प्रिंसेस ने सब कुछ बताया जो सुभा पॉंड के पास हुआ अगर तुमने मेडग को वादा किया था पॉल बचाने के लिए तो तुम्हें अपना वादा निभाना चाहिए महराजा ने मेडग को कहा कि मेडग को अंदर लाए थोड़ी देर में दर्वाजा खुला और मेडग कूटते हुए अंदर आया और डेनर टेबिल के नज़दीक आके रुख गया गुड इवनिंग सब को और महराजा जी थैंक यू मुझे अंदर बुलाने के लिए एक लंबी सी चलांग लगा के मेंडग प्रिंसेस के प्लेट के पास आ पहुचा दुखी होके प्रिंसेस ने मेंडग को देखा महराजा जी मेंडग के लिए एक प्लेट मंगवा रहे थे पर मेंडग ने उन्हें रोक दिया मेंडक ने प्रिंसेस की प्लेट में से खाना शुरू किया प्रिंसेस परिशान हुई पर सोचा कि दिनर के बाद तो वो वैसे भी चला जाएगा तो कुछ ना बोली पर मेंडक के कोई रादे नहीं थे दिनर के बाद जाने के जब प्रिंसेस टेबल से उठी तो मेंदक ने उन्हें रूम तक फॉलो किया समय घुजरा और मेंदक को नीद आने लगी मेरी प्रिंसेस मुझे बहुत नीद आ रही है अगर आप बुरा ना माने तो मैं आपके बेड़ पे सोना चाता हूँ पिता को बुरा ना लगने के डर से प्रिंसेस ने इस बात के लिए भी हा कह दिया मेंदक बेड़ पे कूदा और अपना सर प्रिंसेस की नरम तक ये पे रख दिया अपना सारा हुस्सा ना दिखाने की कोशिश करते हुए प्रिंसेस मेंदक की नज़दीक सो गई सुभा होते ही मेंदक ने प्रिंसेस को जगाया गूड मॉर्निंग मेरी सुन्दर प्रिंसेस मेरी एक और विश है बस उसे पूरा कर दो तो मैं अभी के अभी चला जाऊंगा मेंदक चला जाएगा इस बात से प्रिंसेस बड़ी खुश हुई पर उसने ऐसा दिखाया नहीं अच्छा पताओ अब क्या है मेंदक ने प्रिंसेस की आँखों में देखा मैं चाहता हूँ कि आप मुझे किस करी प्रिंसेस प्रिंसेस उसे में उससे दूर खड़ी हुई तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ये नहीं होगा मेंदक के चहरे की मुषकान गायब हो गई और उसकी जगा आशू टपकने लगे प्रिंसेस ने थोड़ी देड़ तक सोचा इसमें क्या है एक छोटी सी किस ही तो है और उसकी बाद इसे झुटका रा और प्रिंसेस ने मेंदक को किस किया जैसे ही प्रिंसेस ने मेंदग को किस किया, पूरा कमरा सफेद रोश्णी से भर गया. रोश्णी में प्रिंसेस को कुछ दिखाई नहीं दिया. थोड़ी देर बाद जब रोश्णी गुम होने लगी प्रिंसेस को फिर से दिखने लगा पर इस बार उसे अपनी आखों पर यकीन नहीं हुआ वही जहां मेंडग खड़ा था अब एक हैंसम आदमी था प्रिंसेस को पता नहीं था कि ये सच है या नहीं और इसलिए उन्होंने पूछा तुम कौन हो उस मेंडग को क्या हुआ मेरी सुन्दर प्रिंसेस मैं एक दूर राज्य का प्रिंस हूँ एक चुडल ने जादू करके मुझे मेंडग बना दिया था वो जादू तोड़ने के लिए मुझे एक प्रिंसेस के साथ एक रात रहना था और एक किस लेनी थी आपने मुझे हमेशा मेंडग रहने से बचा लिया प्रिंसेस हैरान तो हुई पर बहुत खुश भी हुई दोनों महाराजा के पास गए और पूरी बात बताई महाराजा ने कुछ और दिन प्रिंस की महमान नवाजी की अपने महल में प्रिंस और प्रिंसेस पॉंड के पास आए जहां वो पहली बार मिले थे मेरी प्रिंसेस क्या आप मुझे से शादे करोगी और मेरे घर चलोगी प्रिंसेस मुस्कुराई और सर हिला के हा कहा और ठीक उसी समय एक आवाज आई दोनों आवाज जहां से आई वहां मुझे और देखा वहां पॉंड के नजदीक एक मेंडग था दोनों ने अतनी सांस रोक ली और उसके बोलने का इंतजार किया पर ऐसा कुछ नहीं हुआ चिंता मत करो छोटे मेंडग एक दिन तुमें भी तुमारी प्रिंसेस मिलेगी थोड़ी समय बाद दोनों ने शादी कर ली और खुशी से रही हमेशा झाल